Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों यहाँ पे जो है वो एक और हफ्ता खत्म होते हुए और स्पेशली crypto पे तो हम लोग जाते हैं, बट स्टॉक मार्केट में अगर हम लोग देखेंगे तो ये हफ्ता जो है वो काफी अच्छा रहा उसके लिए, क्योंकि तुम देखोगे तो लगातार हम लोग जो है वो रेड वीक्स ही देख रहे थे। स्पेशली अगर डाउ जोन्स में देखे तो चलो डाउ जोन्स में अभी भी ये विक है जो बता रही कि बाइंग प्रेशर बहुत अच्छा है। तुम एस एंड पी के ऊपर जाओगे तो एटलीस्ट ग्रीन क्लोजिंग है। तुम नैस्डैक के ऊपर जाओगे जो बेसिकली इनका टेक सेक्टर है तो वो तीन हफ्ते रेड क्रॉस करने के बाद आज जो है वो ग्रीन क्लोज कर रहा है। ओके, एक चीज जो बहुत अच्छी हो रही है ना वो डाउ जोन्स में, चाहे उसका जो मार्केट है वो रेड है, सॉरी यहाँ हफ्ता जो है वो रेड क्लोज हो रहा है, बट अगर तुम एक चीज देखोगे ना तो यहाँ पे जो मूविंग एवरेजेस है वो वापस से सही क्रॉस करने जा रहे हैं। ओके, सो ये जो मूविंग एवरेज है ये 50 डे मूविंग एवरेज है वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर। लास्ट टाइम जब ये बुलिश क्रॉस हुआ था तो तुम देख सकते हो मार्केट ने कितनी अच्छी रैली की थी और हम लोग यही क्रॉस जो है वो आने वाले समय में देखने वाले हैं। ओके, तब तक एक छोटा सा डिप डेफिनेटली, क्योंकि जब भी ये क्रॉस करता है तो तुम देख सकते हो कि ये एक बार सिर्फ एवरेजेस को टेस्ट करता है, सो प्रॉब्ली यहाँ पे भी एक टेस्ट हो सकता है, शायद वो ना हो और स्टॉक मार्केट जो है वो एक अच्छी खासी रैली दिखाए, क्योंकि I know बहुत से लोग अभी भी रिसेशन की बात कर रहे हैं, बहुत से लोग ये फंडे दे रहे हैं कि यहाँ से मार्केट पिटेगा, ये जो रिकवरी थी वो एक डेथ, क्या वही बोलते हैं ना, डेथ रैली थी, सो वैसा dead cat bounce rally, <laughs> okay, so वैसा कुछ नहीं है। यहाँ से होपफुली ये मार्केट जो है वो अच्छी खासी रैली दिखाए और अगर एक पुल बैक होता है, मतलब अगर हम लोग बत्तीस हजार के अराउंड डाउ जोन्स को देखते हैं तो वो बहुत बहुत बुलिश होगा, क्योंकि वो एक वापस से बुलिश रीटेस्ट हो जाएगा जैसा कि हम लोग बिटकॉइन में देख रहे हैं। ओके, और I know बहुत से लोग अभी भी जो है वो बेरिश है और आज हम लोग जो है वो शांति से साइड पे भी बैठे थे क्योंकि हमें था कि भैया आ जाओ पॉल साहब और आके आपको जो कमेंट्री देनी है वो दे दो। उन्होंने अपनी कमेंट्री दी और उन्होंने यही बोला इन्फ्लेशन तो हमसे कंट्रोल में हो नहीं रही है क्योंकि हमको पैसे प्रिंट करने पड़ रहे हैं, हमको अपने बड़े अमीर लोगों को देने पड़ रहे हैं, दोस्तों में पैसे बांटने पड़ रहे हैं, तो हम लोग इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं कर सकते, बट हम लोग रेट हाइक जो है वो करते रहेंगे जब तक इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं होता। <laughs> ओके, सो उन्होंने आके ये फालतू की स्पीच दी और उस स्पीच का रिजल्ट तुम देख सकते हो, लोग ऑलरेडी पके बैठे थे, मतलब मार्केट पेटा भी है बुरा और एक रिलीफ रैली जो है वो यहाँ चाहिए भी थी। सो वो रैली जो है वो हम लोगों ने देखी और नैस्डैक और डाउ जोन्स इसी के चलते अगर तुम देखोगे तो एटलीस्ट प्रॉपर ग्रीन में आज दिन जो है वो खत्म कर रहे हैं। ओके, और वही अगर हम लोग crypto market की बात करें तो crypto market में जो है वो कुछ खास मूव नहीं है। तुम अगर देखोगे तो हम लोग 1.5 ट्रिलियन डॉलर्स के ऊपर है, 0.07% जो है वो मार्केट मूव किया है।
बिटकॉइन अगर हम लोग देखेंगे तो स्टिल रेड में है पॉइंट फोर्टी परसेंट, बट कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा, हम लोग अभी भी छब्बीस हजार डॉलर्स पे। ओके, सो बिल्कुल भी कुछ खास मूव नहीं किया है। बट एक चीज अगर तुम देखोगे, चाहे प्राइस जो है वो यहाँ पे थोड़ा स्टेगनेंट है, चाहे पे अब, अब हम लोग प्रोबेबली एक और हफ्ता जो है वो वीकली 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज कर रहे हैं, बट फंडामेंटल्स नहीं रुक रहे यार, फंडामेंटल्स रुक ही नहीं रहे। जेपी मॉर्गन, मतलब यूजुअली मुझे इन पे ट्रस्ट नहीं है, <laughs> ओके, बट ये बाहर आके ऐसी बातें कर रहे कि यार जो सेल ऑफ था बिटकॉइन और crypto में वो नियरली एक एंड पे है और हम लोग बहुत जल्दी एक अच्छी खासी रैली देख सकते हैं। ओके, विश्वास नहीं है मुझे, बट वही है, ओपिनियंस मैच कर रहे तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है एक बार बात जरूर कर लेते हैं इसके बारे में। <laughs> ओके, तो उसके बाद हम लोग हैश की की बात करें जो हांगकांग में 28 अगस्त को बिटकॉइन और इथीरियम जो है वो रिटेल ट्रेडिंग के लिए ओपन कर देंगे। ओके, सो ये भी एक बहुत मैसिव न्यूज, क्योंकि हांगकांग में जो है फिर वो धनाधन इन दो एसेट्स की बाइंग स्टार्ट होने वाली है। सो इसीलिए पोर्टफोलियो जो है ना वो हमेशा ऐसे ही रखो, चालीस तीस तीस। ओके, उसके अलावा नेक्स्ट न्यूज अगर हम लोग देखें तो जैसा कि हम लोगों ने कल के वीडियो में भी डिस्कस किया, क्वार्टर फोर जो होता है ना वो बहुत बहुत बुलिश होता है। सो इसीलिए यहाँ पे स्मार्ट मनी जो है उसने बिटकॉइन बाय करना शुरू कर दिया है। ओके, और अब हमें भी ऑलमोस्ट इस मार्केट में दो ढाई साल हो गए हैं। सो मेरे भाई स्मार्ट मनी की तरह ही रहो और चलो बाय करें। ओके, फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज अगर हम लोग देखें तो ये एक बहुत अच्छा, अ, ये क्या कहते हैं इनको, सेलर्स, सेलर्स की हिंदी भूल गया मैं, बट जो भी है ये हमारे भाइयों ने बहुत अच्छा किया। सो इन लोगों ने एक बोट के ऊपर बिटकॉइन का फ्लैग लगाया और वो बोट को जो है वो पूरे समुंदर में घुमा रहे हैं ताकि बिटकॉइन के बारे में जो है वो अवेयरनेस लाई जा सके लोगों में। ओके, और वो चाहिए जैसे जैसे अब सीबीडीसी की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, बिटकॉइन के लिए अवेयरनेस डेफिनेटली लोगों में चाहिए। ओके, सो मेक श्योर तुम भी लोगों को बताओ, मेक श्योर चाहिए तो हमारी वीडियो भी आगे जो है वो लोगों के साथ शेयर करो, बट बिटकॉइन के बारे में लोगों को पता चलना चाहिए। ओके, एक और चीज, अब ये तुम देख सकते हो कितना जबरदस्त मतलब लोगों के पास पैसा है। हम लोग सोच रहे हैं रिसेशन है, हम लोग सोच रहे हैं लोगों के पास पैसा नहीं है, हम लोग सोच रहे हैं लोग बर्बाद हो रहे हैं, बट नहीं, यहाँ देखो ट्रंप भाई को जो है वो जेल में, मतलब उन्होंने सरेंडर किया जॉर्जिया में। ओके, जैसे ही उन्होंने सरेंडर किया उनके जो NFT कलेक्शंस थे वो 30% से स्काई रॉकेट हुए, 30% से। और ऑलरेडी इनके पास कितना crypto जो है वो ट्रंप के पास ऑलरेडी है। पैसा तो चलो भैया हम सबको पता है कि कितना है, बट तो मैं वही कह रहा हूँ कि लोगों के पास पैसा है, सब सिर्फ शांति से साइड लाइंस पे रख के बैठे हैं और स्मार्ट मनी वही करती है। डिप आया चुपचाप एक्यूमुलेट करना शुरू कर दो। हम लोगों ने कल के वीडियो में भी देखा बिटकॉइन बाय हो रहा है, हम लोगों ने देखा इथीरियम बाय हो रहा है, हम लोगों ने देखा बड़े टोकन्स व्हेल्स जो है वो एक्यूमुलेट कर रहे हैं, चाहे ChainLink देख लो।
सो मेक श्योर अच्छे टोकन्स पकड़ो, और अगर नहीं पता अच्छे टोकन्स कौन से हैं तो कल का वीडियो जरूर देखो। ओके, टीथर की साइड से एक बहुत अच्छी न्यूज, जहां पे अभी भी टीथर ने जो है वो 3.3 बिलियन डॉलर्स जो है वो लिक्विडिटी कुशन के तौर पे रखा है, मतलब एडिशनल पैसा उन्होंने साइड पे रखा है कि कुछ भी दिक्कत हो तो उनके पास तुरंत जो है वो पैसा आ जाए। तो ये बहुत बहुत अच्छी न्यूज है, क्योंकि I know यही एक ऐसा कैटलिस्ट था, पहले लोग इसी को पुश करते थे कि टीथर डूबेगा तो बिटकॉइन डूबेगा, और उस चक्कर में वो प्राइस को जो है वो दबाने की कोशिश करते थे। अब ये चीज खत्म हो गई तो अब वो नई तरफ बढ़ गए हैं जो है Binance. <laughs> ओके, सो अब उनको Binance को दबाना है ताकि crypto को दबाया जा सके। सो देखो वैसा होता है कि नहीं, उम्मीद तो बहुत बहुत कम है, जैसे कि मैंने पहले भी बोला Binance बहुत बहुत बड़ा है, और हम लोगों ने ऑलरेडी देखा यार चार बिलियन डॉलर्स एक दिन में उस एक्सचेंज से निकले थे और बिल्कुल लिक्विडिटी क्रंच नहीं हुआ। सो इतना तगड़ा मैनेजमेंट है उनका। ओके, और ओवरऑल अगर हम लोग मार्केट देख ले तो वैसे ही सबकी पिटाई ही चल रही है, बट कुछ टोकन्स जो थोड़ा बहुत मूव कर रहे हो उसमें जी कैश, मेंटल, फ्लेयर, XRP, ठीक है, कोई खास बड़ा मूव नहीं है, और ये सब टोकन्स में वैसे भी कोई इंटरेस्ट नहीं। मेंटल तुम बाय कर सकते हो थोड़ा बहुत अगर मिले तो। अब ये कौन से एक्सचेंज पे है वो चेक कर लेते हैं। अब इसकी वजह क्या है, वो पॉलीहाइड्रा के ऊपर जो है वो एक और, अ, टास्क आया है। सो वो टास्क के लिए तुम्हें जो है वो मेंटल चाहिए क्योंकि तुमको क्रॉस स्वैप करना है, राइट। सो अगर वो तुम करते हो और देखोगे तो एक्सचेंजेस के ऊपर तो मेरे भाई ये तुम्हें बायबिट के ऊपर या फिर UNISWAP या GateIo, तो इनमें से तुम कहीं पे भी जाके ये टोकन जो है वो थोड़ा सा बाय कर सकते हो। ओके, उसके बाद हम लोग न्यूज, जैसा हम लोग बात कर रहे थे BNB की, Binance, तो अभी भी यहाँ अगर देखोगे तो मास्टर कार्ड और Binance की जो है वो पार्टनरशिप खत्म हो रही है लैटिन अमेरिका में। ओके, और सिर्फ मास्टर कार्ड नहीं, सुनने में आ रहा है कि भैया वीजा भी जो है वो ये पार्टनरशिप को खत्म करेगा। सो अब हर तरफ से जो है वो Binance को टारगेट किया जा रहा है। ओके, मैं तो वही कहूंगा भाई तू अपना बैंक चालू कर दे, हम लोग वहीं पैसे जमा कर लेंगे यार, वहां से यूज कर लेना ये सब कुछ। <laughs> ओके, सो वो भी एक अच्छा है, crypto का बैंक हो, crypto वालों के लिए ही हो, और वो बैंक जो है वो यूएसडीटी में ही चले सिर्फ, और वो और भी अच्छा है। ओके, बट देखो अगर ऐसा होता है कि नहीं। ओके, वी चेन के लिए एक अच्छी न्यूज है क्योंकि बहुत से लोगों को ऐसा लगता था कि वी चेन डेड है। नहीं मेरे भाई, चाइना का सबसे बड़ा crypto प्रोजेक्ट यही है। हम लोगों ने देखा कॉन्फ्लक्स को पंप होते हुए, बट वी चेन पंप नहीं हुआ, बट आने वाले टाइम में डेफिनेटली होगा क्योंकि ये गवर्नमेंट के साथ मिलके काम कर रहा है और ढेर सारे रियल टाइम प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये काम कर रहा है। ओके, और दूसरा अगर तुम सिंगुलैरिटी देखोगे, वो एआई प्रोजेक्ट था, मैंने बार बार बोला ये हो गया, एफईटी हो गया, ये अच्छे प्रोजेक्ट्स है जो तुमको रखने हैं क्योंकि नेक्स्ट बुल रन जो है वो एआई का ही है। ओके, और ये दोनों प्रोजेक्ट्स मिल के जो है वो क्लाइमेट चेंज को फाइट करेंगे, जो अगेन एक बहुत अच्छा कॉज भी है और एक बहुत अच्छा रीजन भी है। ओके, मतलब, अ, काम ही है। ओके, सो दोनों प्रोजेक्ट्स बहुत अच्छे हैं। अब बात करते हैं हम लोग PEPE की। ओके, सो, अगर तुम लोगों को याद होगा, सो हम लोगों ने जो है वो PEPE के ऊपर वीडियोस बनाए थे, ओके। और यहाँ अगर तुम्हें याद हो तो मैंने बार बार बोला था कि मेरा बाइंग जोन क्या है। तो अगर तुम्हें जितने भी ये चीजें याद हो, मोर 90% डंप, ये कोई भी वीडियो जाके निकाल के देख लो, मैंने हमेशा बोला था कि PEPE अभी जो है वो बाइंग जोन में नहीं है और उसमें कोई मूव भी नहीं आया। ऐसा नहीं कि हम लोगों ने कोई पंप मिस किया, ओके। हमारे जो बाइंग जोन थे वो अगर तुम्हें याद होगा तो आई थिंक यहाँ कहीं था जहां मैंने बोला था 90% गिरेगा तब बाय करेंगे, ओके। और यहाँ पे भी मैंने बोला था कि ये रेड लाइन पे भी जो है वो हमें बाय करने की कोई खास इच्छा नहीं है, क्योंकि हम लोग एनीवेज कोई अपॉर्चुनिटी गवा नहीं रहे। ये रेड लाइन भी टूटेगी और हम लोग और 50% का जो है वो अभी डंप इसमें देखेंगे, ओके। अब क्यों वो डंप देखेंगे वो समझ लेते हैं। सो सबसे पहले तो भैया ये 15% का मूव जो आया ये आया क्योंकि इनके जो डेवलपर्स है उन्होंने क्या किया, अपने वॉलेट को जो है उनका मल्टी सिग वॉलेट उसको चेंज किया, चेंज करके एक अलग वॉलेट बनाया और उससे जो है उन्होंने कुछ वन पॉइंट सेवन नहीं seventeen point three trillion PEPE मतलब 18 मिलियन डॉलर्स के PEPE जो है टोकन उन्होंने एक्सचेंजेस के ऊपर भेज दिए, ओके। जैसे ही उन्होंने एक्सचेंजेस के ऊपर भेजे तो जो अर्ली बायर्स थे उन्होंने देखा कि यार भैया ये लोग मूव किए हैं, तो उस भाई ने सीधा 1.88 ट्रिलियन PEPE जो है वो डंप कर दिया 1010 ETH के लिए और 1.68 मिलियन डॉलर्स जो है वो विड्रॉ कर लिए, ओके। जैसे ही ये पहला डंप हुआ उसी के साथ एक और, मतलब वो भी अर्ली वेली था, दोनों हो सकता दोस्ती हो, इकट्ठे बाय किए हो और इकट्ठे बेच दिए, तो उस भाई ने भी क्लोज टू 1 ट्रिलियन PEPE जो है उसने भी बेचे और इतने पैसे 870 के जो है वो ETH में निकाल लिए, ओके। अब जो डेवलपर्स है उन्होंने अभी तक बेचे नहीं है, ओके। और जैसे ये लोगों ने बेचे तो मेरे भाई बाकी के व्हेल्स जो है वो फटक से आ गए और तुम यहाँ देखोगे तो आधा PEPE जितना इन लोगों ने डंप किया था, सो यहाँ पे 320 का भी खरीद लिया गया, 280 का खरीदा गया। सो ये लोग जो है, नहीं ये तो चलो अभी नया नहीं है, सो यहाँ करंटली जो है वो 3 घंटे पहले या फिर अभी तो चलो 12 घंटे पहले का ट्वीट है ये, बट ये वेल ने जो है वो 320 ethereum मतलब 550 के का PEPE टोकन जो है वो खरीदा, ओके। अब मैं वही कह रहा हूँ, कुछ वेल्स डंप कर रहे हैं, कुछ खरीद रहे हैं। अब हमें क्या करना है, हमें ये बाय करना है कि नहीं करना है वो समझते हैं, ओके। क्योंकि चलो वेल्स ने तो बाय किया, बट तुम एक बार देखो, देखो होता क्या है, अभी वेल्स जो वो एक्चुअली उन्होंने डेवलपर्स जो है उसके, उन्होंने अभी तक डंप नहीं किया, ओके। और उन्होंने एक्सचेंजेस के ऊपर मूव क्यों किया?
बड़ा लॉजिकल सा सवाल है, राइट? एक्सचेंज के ऊपर मूव करने का कारण क्या है? अब उनको डेफिनेटली पैसे चाहिए, वो अभी बेचे ना बेचे, वो धीरे धीरे करके बेचे, चाहे लिक्विडिटी जो है वो मतलब मिलती रहे और धीरे धीरे निकलता रहे, वो बेचेंगे तो जरूर। ओके, जब वो बेचेंगे तो हो सकता है ये वेल जिसने साढ़े पांच सौ के का बाय किया है भैया उसकी भी थोड़ी धुलाई हो। मैं अभी वही कहूंगा, टेक्निकली अगर तुम देखते हो तो हमें अभी भी PEPE में जो है वो यहाँ वापस आना है। ओके, मैं इस चार्ट को अगर तुम्हारे लिए थोड़ा सा क्लीन करूँ ना तो देखो, अगर तुम्हें कभी भी कुछ भी बाय करना है तो उसे point seven eight six level के ऊपर पकड़ो। ओके, सो पॉइंट एट सिक्स लेवल जो है, सेवन एट सिक्स लेवल वो यहाँ है, और वो कितना नीचे है करंट प्राइस से अगर तुम देखते हो तो मेरे भाई और 88% जब ये टोकन गिरेगा ना तब तुम्हारे बाइंग जोन में आएगा। ओके, लेकिन स्टिल मैं नहीं कहूंगा कि उतना वेट करो। I know PEPE का अगर डेवलपर बेच रहा है तो लोगों को होगा कि यार अब खरीद के सेंस नहीं बनता अगर वही बेच रहा है तो, बट नहीं, DOGE कॉइन के डेवलपर्स ने भी बेचा, DOGE देखो कहाँ गया, राइट? LITECOIN के डेवलपर्स ने भी बेचा, LITECOIN देखो कहाँ गया। सो ये जो जोन है ना, इस जोन में इररिस्पेक्टिव ऑफ ये टोकन नीचे जाए ना जाए, हम लोगों को जो है वो बाइंग स्टार्ट कर देनी है। ओके, सो हम लोग थोड़ा वेट और करेंगे। मैं बार बार वही कह रहा हूँ कि अलर्ट लगा के रखो, जैसे ही तुम्हें इस डिब्बे में मिलता है ना, चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट मार लो, ये प्राइस देख लो, इस डिब्बे में जैसे जाएगा बाय करना शुरू कर दो, क्योंकि PEPE एक ऐसा मीम टोकन है ना जो अभी तक बड़े एक्सचेंजेस या वॉलेट्स के ऊपर लिस्ट नहीं हुआ। मतलब एक्सचेंजेस मतलब Coinbase, क्योंकि वहां पे लोगों ने अभी खरीदना शुरू नहीं किया, रॉबिनहुड, ये ऐसी चीजें हैं जहां पे तुम इन टोकन्स को बहुत तगड़ा पंप होते हुए देखने वाले हो। ओके, सो मैं वही कहूंगा कि ये डिब्बा बना के रखो, इस जोन में तुम्हें जैसे ही ये मिलता है, नहीं पे भी वहां पे मिलता तो मैं कहूंगा कि ये भी एक जोन अच्छा है, तुम यहाँ से एक्यूमुलेट, तुम तीन बाइंग ऑर्डर जो है वो लगा सकते हो। सो सबसे पहले 25% यहाँ बाय करो, 25% यहाँ बाय करो, और 25% जो है वो तुम पॉइंट सेवन एट सिक्स के, और सॉरी 50% जो है वो यहाँ बाय कर सकते हो। वहां आया ठीक है, नहीं आया तो पच्चीस टका तो तुमने बाय किया ही ना, तो तुम एटलीस्ट वो बोट मिस नहीं करोगे। ओके, और ये टोकन को इग्नोर मत करना, मैं वही कह रहा हूँ, सबसे फनी मीम अगर हम लोग अभी तक देखें तो मुझे नहीं लगता DOGE और शिब में अब वो दम है। शिबा हम लोगों ने देखा, शिबेरियम बनाया, बट कोई काम का नहीं है। ओके, DOGE जब तक इलॉन का सिर, मतलब इलॉन का हाथ उसके सिर पे है वो चलता रहेगा। <laughs> ओके, जब वो हाथ निकला वो खत्म। लेकिन फिर एक्चुअली फनी मीम अगर हम लोग कुछ देखते हैं तो वो PEPE ही है। ओके, बट अगेन थोड़ा पेशेंस, थोड़ा और सब्र, फाइनेंशियल एडवाइस बिल्कुल नहीं है, बट मैं वही कहूंगा थोड़ा और सब्र, तुम्हें डेफिनेटली ये चांस मिलेगा ताकि तुम इस टोकन को यहाँ पे एक्यूमुलेट कर सको। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.